मेरे फसल मेरा ब्योरा योजना 2022, हर्यान सरकार देरे किसान को दान की सिदी बजाई करने पर 4,000 पे किसान इस तारीक तक करे शियोजना में हाविदान मेरी फसल मेरा ब्योरो योजना 2022 हर्यान सरकार देरे किसान को दान की सीधी बजाई करने पर 4000 पे किसान इस तारिक तक करेश योजना में हावेदान हलतो साशोगा स्वागते हमारी यूटूब चनल डिकटो नुजमे रभी की फसल की कटाई के बाद अब खरीब की बुआई का सीजन सुरू होने वाला है किसान रभी की फसल के विक्रिये के बाद खरीब फसलों की बुआई का काम में लग जाएंगे खरीब फसलों में दान प्रुमुक होती है इसकी बुआई भी पानी की ज़्यादा आफसकता होती है लेकिन गिरते भूजल इस्तर को देखते हैं सरकार ने किसान को धान की सीधी बुआई करने की सला दी है इसके लिए हर्याण सरकार की ओर से राज्य किसान को 4,000 रुपे पूर्ती एकड की अनुदान रासी प्रतान की जाएगी इधर पंजाब सरकार की ओर से किसान को धान की सीधी बुआई करने के लिए पूर्ती एकड 15,000 रुपे का अनुदान दिया जाएगा हर्याना हम कितने छत्रों में रखा गया है दान की सीधी बुआई का लक्षे विश्य सग्यों के अनुसार धान की पारंपरिक रुपाई कि तुलना में सीधी बुजाई में 25-30% पानी की बचत होती है वो श्रम बहुत कम लगता है इसके साथी सीधी बुआई तकनीक और पारंपरिक तकनीक से धान की पैदावार करीब समान होती है हर्यानम किसान कब से क कर सकेंगे दान की बुआई हर्यान सरकार की घुसना के अनुसार राज्य कि सान 20 माई के के बाद धान कीि सीधी बुजाई कर सकते हैं महीं पारंपरिक धान की के ilताट मीश्यों के बाद स्रू होगी कि आछका पानीए ons एकड़ करने में किसान का नोदान दीया जाने बसस म बतला किया है पहले धान की चीदि विजाए करने करने पर किसाँ को 2.5 एकड अनुदान ले सकते थैं लिकिन आफ राइस सरकार निये सर्त हटा ली है अब किसाँ 2.5 एकड से वि अधिक स्छेतर में धान की ब्वाई करकर, अनुदान का लाब ले सकती है वेसे किसी किसान ने 5 एकड में धान बोया है तो से 4,000 रुपे पृती एकड के हिसाब से 5 एकड के लिए 20,000 रुपे दिये जाएंगे जबकि पहले ऐसा नहीं होता था पहले चाहे वो अपने 5 एकड में धान क्यों ने बोय उसको सिर्फ 2.5 एकड तक अनुदान दिया जाता था पहले से कम हुआ अनुदान पता दे कि हर्यान सरकार ने धान पर मिलने वाली पृतोसान राशी गटा दिये पहले धान में सीधी बुआई पर 5,000 रुपे का अनुदान दिया जाता था लेकिन इस बार सरकार ने इसमें 1,000 रुपे घटा दिये है अब किसान को पृती एकड चार हजार रुपे का अनुदान दिया जाएगा धान की सीधी बुआई पर अनुदान प्राप्ट करने के लिए कैसे करें आवेदान द्रान की सीधी बुवाई पर अनुदान का लाब लेने के लिए किसान 30 जून तक मेरी फसल मेरा ब्यूरा पोर्टाल पर ओनलाइन आवधन कर सकती है आवधन के बाद किर्शी अधिकारी पटुवारी द्वारा फसल की बहुतिक सत्यापन किया जाएगा इसके बाद लाबाती किसानों को सीधे बैंक खाते में परतोसान रासी ट्रांसफर की जाएगी पता दे कि हरान सरकार के ओर से मेरी फसल मेरा ब्यूरा पोर्टाल पर किसानों को रेजिस्टरेशन कराना जरूरी है पोर्टल पर रेजिस्टेशन में किसानों को अपनी व्यक्तिगत जानकारी के अलावा फसल का व्योरा देना होता है कि कितने चेत्र में किसान ने फसल की बुआई की है और इससे किसानों का अनुदान का अलाव प्रदान आसान हो जाएगा मेरी फसल मेरा व्योर पर आज़ुन करने के लिए आज़ुन करने वाले किसान का अधार कार्ड, किसान का इस्ताई निवास प्रमान पत्र, किसान के खेतके का आगजाद, किसान का बेंग खाते का विवरन है तू, बेंग पास्पू की कोपी, किसान का पास्पोर साइज फोट किसान का मुबाइल नमबर जो अधारकार से लिंक हो मेरी फसल मेरा वियोर वह योजना हर्याना 2022 को लेकर आपकी क्यार आया हमें कमेंड वोगस में कमेंड करें ताकि आने वाले वीडियों को हम इस योजना समधें आपको और विश्तार जानकर देशकें अगर आपको हमारी व इकन को जरू दो बाइ